नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास कार्यक्रम एस्ट्रो गुरु में। हमारे साथ हैं स्टूडियो में मनोज भंडारी जी, जो कि तेरह साल से एस्ट्रोलॉजी में महारत जिन्हें हासिल है, जो तेरह साल से ज्योतिष पढ़ा रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। तो गुरुजी हमारे साथ हैं जो बताएँगे हमें।
नमस्कार।
कई बार ऐसा देखा जाता है कि हम भविष्य में जब आगे बढ़ते हैं तो ऐसी कई सारी समस्याएँ आती हैं, चाहे हम करियर को लेके कह लीजिए, चाहे अपनी पर्सनल लाइफ को लेके कह लीजिए, ऐसी बहुत सारी समस्याएँ आती हैं जिनकी वजह से हमारा जीवन जो है वो सुख और शांति से नहीं चल पाता। यही वजह है कि कई बार देखा जाता है कि कुंडली की बात करें या ग्रह नक्षत्र की बात करें, तारों की बात करें, जो हमारे अनुकूल नहीं होते, परिस्थितियों को हमारे विपरीत बना देते हैं और ऐसे में हमारे जीवन में कुछ भी चीज़ें स्थिर नहीं रह पाती, स्थिति जो है वो थोड़ी स्थिर नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हमारा जीवन ठीक से नहीं बीत पाता। जिंदगी एक बार मिलती है, ऐसे में ज़रूरी है हम खास ख्याल रखें कि नक्षत्र इस तरह से रहे, तारों की चाल कुछ ऐसी रहे कि हमारा जीवन ठीक से हो। तो गुरुजी हमारे साथ स्टूडियो में जो हमें बताएँगे कि कैसी समस्याएँ हमें देखने को मिलती हैं, इसके साथ ही उनके समाधान क्या है। हमारे फोन नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं, अपनी समस्या बता सकते हैं। तो गुरुजी, शो की शुरुआत मैं जैसे कि ट्रेंड में है कि अक्सर देखा जाता है कि परिवार में काफी सारे विवाद होते हैं। अगर हम शादी से बात करें, क्योंकि जीवन की कहा जाता है गृहस्थ जीवन की जो शुरुआत होती है वो शादी से होती है। शादियों की अगर हम बात करें तो अरेंज मैरिज का हमेशा से चलन रहा है, लेकिन अब जैसे कि फैशन आ रहा है, नौजवान नौ, ये जो युवा पीढ़ी है वो अपनी पसंद से शादी करती है। उसके बाद भी एक चीज घर वालों के दिमाग में या फिर समाज के दिमाग में कॉन्सेप्ट फिट हो गया है कि लव मैरिज जो है इतनी सक्सेस नहीं है। तो ज्योतिष के हिसाब से ऐसे क्या उपाय हैं जिससे लव मैरिज जो है वो भी ठीक से चल सके?
Thank you so much Ranjana ji. I-witness के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं रंजना जी ने बहुत ही एक अच्छा प्रश्न इसमें पूछा है। सबसे अधिक जो जीवन का सबसे बड़ा एरिया जो सबसे अधिक पीड़ित है आज, वो है पोस्ट मैरिटल अफेयर्स या मैरिज हो जाने के बाद की स्थितियाँ। रंजना जी, जैसा आपने कहा कि ग्रहों का वैसे तो चलन और चालन, जो ग्रहों का जो चाल है उसका असर जीवन के सभी क्षेत्रों में पड़ता है, चाहे वो आपका करियर हो, <clears throat> चाहे आपकी पढ़ाई हो, चाहे आपके संबंध हो अपने पीयर ग्रुप से, अपने सबॉर्डिनेट से, या आपके संबंध हो अपने परिवार के सदस्यों से, इसी प्रकार से आपका स्वास्थ्य हो, ये सभी चीज़ों पे ग्रहों का असर है।
जी। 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 जी।
लेकिन एक जो इंस्टीट्यूशन सबसे अधिक इससे प्रभावित है वो है मैरिजेस।
जी।
ये, <clears throat> ये जो एक भ्रांति है कि marriages are made in heaven, यानी कि शादियां पहले से तय होती हैं, ये गलत है।
जी। जी, जी, जी।
इसलिए क्योंकि हमारे ऋषियों ने एक बहुत बड़ा एक इसकी मैं ग्रंथ लिखा है जिसे मैच मेकिंग के लिए लिखा है, मिलापक के लिए लिखा है।
जी। जी।
जो भी विवाह, यानी कि आप ये देखिए कि लोग लड़के और लड़की एक दूसरे को छः से सात वर्षों तक लव में होते हैं, लेकिन जैसे ही वो वेडलॉक में जाते हैं, जैसे ही वो विवाह होता है उनका, तो उनके ऊपर वो अष्टकूट मिलान जो होता है, जो कि मैच मेकिंग के लिए किया गया है, वो उनके ऊपर लागू होने लगता है, जिसके आठ कंपोनेंट्स हैं, वर्ण, वश्य, तारा, योनि, <clears throat> ग्रह मैत्री, इसके बाद तीन महादोष हैं, गण, भकूट और नाड़ी।
जी। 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 जी जी जी। जी। जी।
ये सभी जो दोष हैं उनके ऊपर इस तरीके से लागू होने लगते हैं कि एक तो एक दूसरे को डोमिनेट करने की जो स्थिति है, ये भी आपस में ग्रहों के साम्य ना होने की वजह से है।
जी। जी जी जी।
इसी प्रकार से उनका फाइनेंशियल मेल्ट डाउन है, यानी कहने का मतलब है कि अगर एक लड़का अपने जीवन में, करियर में बहुत अच्छा कर रहा होता है, तुरंत विवाह हो जाने के बाद से उसका पता चलता है उसका जॉब चला जाता है, उसके बिजनेस में वो काम अच्छा नहीं करने लगता।
जी। जी। जी जी जी। एक मिथ भी सामने आ जाता है कि पार्टनर आपके लिए लकी नहीं है।
जी हाँ, मतलब इसमें एक कॉमन जो सेइंग है वो ये है कि आपके मतलब जो बहू के चरण है वो बहुत लकी नहीं हुए।
हाँ।
हम इस तरह की दकियानुसी बातों को तो नहीं मानते, लेकिन हम इस बात को मानते हैं कि ग्रहों का आपस में एक दूसरे को प्रभावित करने वाला जो असर है वो देखने में आया है और युगों से ये बात फॉलो होती रही है।
जी। जी।
लोग सत्तर से अस्सी लाख रुपए इतना ज़्यादा पैसा विवाह के लिए खर्च तो करते हैं, लेकिन किसी भी योग्य ब्राह्मण या ज्योतिषी के पास जाके लड़के और लड़की की कुंडलियों को नहीं मिलवाते।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
इससे क्या होता है कि एक बहुत बड़ा जो कंपोनेंट है जो कि उनके जीवन पर असर करने वाला है, <clears throat> ग्रहों का आपस में जो उनका साम्य होना जो देखना चाहिए वो नहीं देखा जाता।
जी। तो आपने यहाँ जो एक मुद्दा उठाया मैच मेकिंग, अक्सर देखा जाता है कि जो युवा पीढ़ी है वो मैच मेकिंग नहीं कराती है। मतलब अगर मान लीजिए लव मैरिजेस हो गई है या कोर्ट में जाके शादी कर ली है तो मैच ये मैच मेकिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो काफी थोड़ा सा पीछे है। ऐसे में ज्योतिष के अनुसार क्या उपाय है कि मैच मेकिंग आपने नहीं कराई है और आपने शादी कर ली है, उसके बाद अगर आपके गृहस्थ जीवन में किसी तरीके की परेशानी आ रही है तो ज्योतिष के अनुसार ऐसे कौन से उपाय हैं जिनसे हम समाधान पा सकते हैं?
<clears throat> देखिए, पहली बात तो यह है कि इसमें जैसे कहते हैं well begun is half done, जैसे अंग्रेजी की कहावत है कि कोई भी काम अच्छे अच्छे तरीके से अगर किया जाता है तो उसके अच्छे परिणाम होते हैं।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो पहली बात तो मैच मेकिंग ना कराना ये कोई ऐसा कोई बहुत अच्छी बात नहीं है।
जी।
योग्य ब्राह्मण के द्वारा अगर आप मैच मेकिंग करा लेते हैं तो आपको इसके दुष्परिणामों से नहीं गुजरना पड़ता।
जी जी जी।
अब आपने एक हाइपोथेसिस दी है कि <clears throat> आपने एक बात बताई है कि इस तरह की मैच मेकिंग नहीं हुई है और अब दोनों में कुछ बातें होनी हैं।
जी। जी।
जैसे मैच मेकिंग अगर अच्छी नहीं है तो लड़के और लड़की की आपस की सोच में काफ़ी अंतर पाया जाएगा।
जी।
सपोज उनकी ग्रह मैत्री नहीं मिलती, सपोजिंग ग्रह मैत्री नहीं मिलती तो अगर लड़के को अगर हॉलीवुड मूवीज़ पसंद हैं तो लड़की को बॉलीवुड मूवीज़ पसंद होंगी, उसे सीरियल पसंद होंगे, लेकिन पसंद तो अलग-अलग हो तो कोई कोई परेशानी की बात नहीं, लेकिन अगर उस परेशान उस पसंद को और नापसंदी को लेकर वो एक झगड़े का समा बने तो फिर वो एक कंसर्न हमारा होता है।
जी बिल्कुल। जी। जी जी जी।
ऐसा होता है ग्रह मैत्री ना होने से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इसमें क्या होता है, जिन ग्रहों की आपस में लड़की का और लड़की के जो राशि के जो नक्षत्र होते हैं उन नक्षत्र के स्वामी और जो चंद्रमा जिस राशि में बैठा होता है उनके स्वामियों की अगर हम पूजा कराते हैं या उनके हम दान कराते हैं तो हमें इसमें अच्छे रिजल्ट्स आते हैं।
जी। जी। जी।
इसी प्रकार से मैं आपको एक मिनट और लूँगा आपका। <clears throat> जैसे आपने कहा इसमें हमारे तीन महादोष हैं, जैसे कि गण महादोष है।
जी। जी।
गण दोष में इसमें <clears throat> इसमें सबसे पहले है मनुष्य गण है, राक्षस गण है, देवगण है।
जी। जी।
इसमें जो राक्षस गण होते हैं वो लोग बहुत सेल्फिश माने जाते हैं।
जी।
मनुष्य गण के जो होते हैं ये नक्षत्रों पे आधारित है।
जी।
लड़के और लड़की दोनों की कुंडलियों के नक्षत्र डिवाइड होते हैं तीन गणों में, मनुष्य गण, राक्षस गण और देवगण।
जी। जी जी। जी।
मनुष्य गण है वो ये है कि अपनी नीड्स फुलफिलमेंट के बाद उनके साथ क्या होता है कि वो दूसरों को हेल्प करने लगते हैं।
जी।
जो देवगण के होते हैं वो अपनी परवाह नहीं करते, हमेशा दूसरों की परवाह करते हैं, अपनी सास, अपने ससुर, अपने <clears throat> इसी प्रकार से अपने देवर, सभी को।
जी जी बिल्कुल।
इसका मतलब है कि घर को, पूरे घर बार को वो पूरी तरह से बांध के चलते हैं। जो राक्षस गण के होते हैं वो काफ़ी काफ़ी सेल्फिश होते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
सपोजिंग कहीं पे गण दोष है तो ये कि स्ट्रक्चरल एटीट्यूडनल प्रॉब्लम है उनके साथ, तो उसे दूर करने के लिए हमें क्या करना होगा कि उसके नक्षत्र के स्वामी की पूजा और अर्चना करनी होगी, उनके दान वगैरह करने होंगे।
जी। बिल्कुल। जी।
इसी प्रकार से जैसे एक बहुत बड़ा दोष माना जाता है भकूट का। भकूट जो हम देखते हैं, भकूट का जो दोष है वो हम दे, देखते हैं लड़के और लड़की के, ये तीन होते हैं, षडाष्टक है, पंचनवम है, दुर्द्वादश है।
जी।
जैसे जो षडाष्टक जो योग है वो हम वैधव्य के लिए अथवा विधुर होने के लिए, यानी कि विडोहुड के लिए और विडोअरहुड के लिए हम देखते हैं। इसका मतलब एक बहुत बड़ा एक कंपोनेंट है जिसमें कि लड़के और लड़की के जीवन में लॉन्जिविटी ऑफ मैरिटल लाइफ उसको ये इफेक्ट करता है।
जी। जी।
यानी कोई भी लड़का लड़की इस वजह से शादी नहीं करते कि उनका विवाह किसी स्वास्थ्य के कारण से अथवा एक्सीडेंट के कारण से उनका विवाह टूट जाए या ख़त्म हो जाए।
जी। जी।
तो विवाह का इंस्टीट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं कि जब कभी षडाष्टक योग होता है तो षडाष्टक में हम ग्रहों का दान कराते हैं, जिन ग्रहों की वजह से षडाष्टक होता है उन ग्रहों का दान कराते हैं।
जी। जी। जी।
इसी प्रकार से पंचनवम है, पंचनवम में संतान से अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते, साथ ही साथ पंचनवम होने की स्थिति के अंदर वो थर्ड फैक्टर आ जाता है।
जी। जी जी जी।
कभी-कभी आप सुनते होंगे कि लड़के और लड़की की शादी के बाद लड़के को अपनी आ, किसी कलीग के साथ में उसका अफेयर हो गया, ऐसी चीज़ें होती हैं।
जी। हाँ, अफेयर हो गया, इस तरीके की अक्सर चीजें देखने को मिलती हैं।
तो ये पंचनवम बकूट दोष की वजह से होता है।
जी।
इसमें भी जो ग्रह है, जो विशेष ग्रह है, जो इस तरह की घटनाएं कर, कराता है, या जो उसके पंचमेश है लड़के का और लड़की का, उनके दान करा देने से इसका फ़ायदा हो जाता है।
जी।
इसी प्रकार से हमारा तीसरा जो बकूट दोष है वो है दुर्द्वादश।
जी। जी।
आपने कई बार सुना होगा फाइनेंशियल मेल्टडाउन। फाइनेंशियल मेल्टडाउन का मतलब है कि दो लड़के लड़की की शादी के बाद में पता चला कि वो करोड़पति से हजारपति रह गया।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो ये वाले गुरुजी, यहाँ आपको एक मिनट रुकना चाहूंगी। जैसे कि गुरुजी बता रहे हैं कि कई बार शादी के बाद बदलाव आ जाते हैं, परिस्थितियां जो हैं वो कुछ बदल जाती हैं, वो हमारे ग्रहों का दोष है, ऐसे कई सारे दोष होते हैं जो हमारे जीवन पर काफी प्रभाव डालते हैं। यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी गुरुजी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, लगातार इसी पर चर्चा कर रहे हैं कि कैसे क्या छोटे बड़े उपाय करके आप अपने जीवन को और सुखी बना सकते हैं। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटते हैं।